मॉर्निंग, आज है सेवनटीन अगस्त, तो चलिए देखते हैं आज का Current Affairs. और जी हाँ, ये video बनाया गया है द हिंदू, पीआईबी और डीडी न्यूज़ को कवर करते हुए। सबसे पहले video में होता है क्वेश्चन ऑफ the day, जो कि कल का होमवर्क था। What is the theme of seventy fifth Independence Day? तो सेवेंटी फिफ्थ इंडिपेंडेंस डे का थीम क्या है? जी हाँ, nation first and always first. तो नेशन तो हमेशा फर्स्ट ही होना चाहिए सबके लिए। Current affair question number one, what is the new name of Afghanistan? Afghanistan का नया नाम क्या रखा गया है? देखिए, Afghanistan से रिलेटेड कंप्लीट video कल अवेलेबल है, जिसमें मैंने बताया था कि किस तरह से तालिबान ग्रुप ने Afghanistan को कब्जा कर लिया है। ये काफ़ी हिस्टोरिक मोमेंट है, क्योंकि बहुत दिनों बाद हिस्ट्री में ऐसा हुआ है कि पूरी कंट्री को कोई मिलिटेंट ग्रुप ने अपने आ, मतलब अपने रीजन में कवर किया है। तो ऐसा हिस्ट्री में बहुत ही बेकार है, no doubt it's not a good moment for history. और कहीं ना कहीं रिलीजन प्रायोरिटी और जो रेडिकल ग्रुप है उनकी ये जीत मानी जा रही है। देखते हैं what is the name of Afghanistan, new Afghanistan का क्या नाम रखा गया है। तो देखिए, Afghanistan का नाम बदल के रख दिया गया है इस्लामिक इमिरेट ऑफ Afghanistan. पहले इसका नाम था इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ Afghanistan और अब नाम बदल दिया गया है इस्लामिक इमिरेट ऑफ Afghanistan. तो ध्यान रखें, नाम बदल दिया गया है Afghanistan का। और बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ कि Afghanistan के नाम के साथ साथ उसके फ्लैग भी चेंज किए गए हैं। तो अब ये है Afghanistan का फ्लैग, पहले ये था, इसको हटा के अब ये कर दिया गया है। Afghanistan की बात करें तो वहाँ के एम्बलम को भी चेंज किया गया है और पहले एम्बलम ये था और अब हो गया है ये। तो आप ये देख रहे हो, कुरान को ज़्यादा फोकस करके ये एम्बलम बनाया गया है, तो इसे ध्यान में रखें, न्यू एम्बलम ऑफ Afghanistan. आगे बढ़ते हैं, देखते हैं ऑपरेशन ब्लू फ्रीडम ये क्या है। ऑपरेशन ब्लू फ्रीडम से रिलेटेड क्वेश्चन है। Operation blue freedom is related to, तो ऑपरेशन ब्लू फ्रीडम रिलेटेड है डिसेबल्ड पीपल। जी हाँ, देखिए क्या है operation blue freedom. Operation blue freedom अभी स्टार्ट किया गया है सियाचिन ग्लेशियर लद्दाख में। इसमें क्या है देखिए, जो भी डिसेबल्ड हैं यानी कि जो दिव्यांग हैं उनके लिए ये प्रोग्राम स्टार्ट किया गया है। मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस यानी डॉक्टर वीरेंद्र कुमार के द्वारा ये स्टार्ट किया गया है, जो कि हमारे सोशल जस्टिस मिनिस्टर हैं। उन्होंने ये ऑपरेशन स्टार्ट किया है। इसका नाम है Siachen glacier land world record, जिसमें जो भी सिलेक्टेड दिव्यांग होंगे उनको भेजा जाएगा वर्ल्ड के टॉप मोस्ट पोस्ट। सबसे ऊंचा पोस्ट कौन है? जी हाँ, सियाचिन ग्लेशियर ही सबसे ऊंचा पोस्ट है और सियाचिन ग्लेशियर में भेजा जा रहा है। तो ध्यान रखें, दिव्यांग दिव्यांग के लिए ये प्रोग्राम स्टार्ट किया गया है ऑपरेशन ब्लू फ्रीडम, क्योंकि यूपीएससी में जनरली क्वेश्चन आ जाएगा कि operation blue freedom is related to what.
क्वेश्चन नंबर थ्री पे आएंगे, which state government has launch operation Langra against criminal. बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑपरेशन स्टार्ट किया गया है क्रिमिनल्स के अगेंस्ट। तो इस ऑपरेशन का नाम है ऑपरेशन लंगड़ा और ये स्टार्ट किया गया है उत्तर प्रदेश में। देखिए, उत्तर प्रदेश में स्टार्ट किया गया है ऑपरेशन लंगड़ा, जो कि एक अनऑफिशियल वे है क्योंकि इसमें एनकाउंटर स्ट्रेटजी बनाई गई है कि जहां क्रिमिनल को देखो उनको मार दो। कहीं ना कहीं ये अच्छा भी है क्योंकि क्रिमिनल सोसाइटी के लिए बहुत हार्मफुल होते हैं। एक क्रिमिनल दस पंद्रह लोगों को मार देते हैं, तो ऐसे में उनका एनकाउंटर करना सही भी है और इथिकली देखा जाए तो गलत भी है क्योंकि बिना मतलब बिना जजमेंट के किसी को सज़ा देना गलत माना जाता है। तो ये इथिक्स का एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक हो सकता है। क्वेश्चन नंबर फोर पे आएंगे, Rag Rag mei Ganga is a news is a, Rag Rag mei Ganga news में है, आपको बताना है ये क्या है। तो जी हाँ, आपने बहुत सारे लोगों ने आंसर दिया होगा इसका आप में से, तो इसका आंसर है टेलीविज़न प्रोग्राम है। जी हाँ, Rag Rag mei ganga टीवी पे आता है, आप आपने देखा भी होगा, राजीव खंडेलवाल इसमें आते हैं और वो बताते हैं कि किस तरह से हिमालय की नदी गंगा का ओरिजिन हुआ और कौन-कौन से क्षेत्र में हिमालय बहती है। इनफैक्ट मैंने पटना एयरपोर्ट में इनको देखा भी था राजीव खंडेलवाल। I think इन्होंने इसी फिल्म की शूटिंग, मतलब इसी सीरियल की शूटिंग के लिए आए होंगे। ये पहला एपिसोड ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त को दूरदर्शन पे दिखाया जाएगा। इसमें बहुत सारे सीरीज़ बने हुए हैं। ओके, Rag Rag mei ganga, ध्यान रखें डी डी वन का प्रोग्राम है। जल शक्ति मिनिस्टर गजेंद्र सिंह शेखावत और अनुराग ठाकुर, जो कि ministry of information technology and broadcasting के मिनिस्टर हैं, उन्होंने ये लॉन्च किया है प्रोग्राम। इसका सीज़न टू आ गया है, Rag Rag mei ganga. क्वेश्चन नंबर फाइव पे आएंगे, first time separate budget for agriculture is presented by, पहली बार सेपरेट बजट एग्रीकल्चर के लिए प्रेजेंट किया गया है। एक्चुअली बजट में क्या होता है, मिक्स्ड बजट प्रेजेंट की जाती है, यानी सारे इशू पे बात की जाती है। पहली बार क्या है, सेपरेट बजट एग्रीकल्चर के लिए इंट्रोड्यूस किया गया है किस राज्य के द्वारा? तो जी हाँ, ये इंट्रोड्यूस किया गया है तमिलनाडु के द्वारा। तमिलनाडु जो कि बहुत इंपॉर्टेंट स्टेट है, जहाँ पे एग्रीकल्चर पे फोकस करने के लिए ये किया जा रहा है सेपरेट बजट, जो कि तमिलनाडु असेंबली में प्रेजेंट किया गया है डीएमके गवर्नमेंट के द्वारा। ठीक है, और एक और इम्पॉर्टेंट बात मैं बताना चाहूँगी, क्वेश्चन आ सकता है, इम्पॉर्टेंट एक स्कीम है जिसका नाम है कालिंगर अनैथु ग्रामा ऑर्गेनाइथो वेलन वेलाइच वेलर्ची थिथम, शायद प्रोनाउंसिएशन थोड़ा गलत हो। तो ये जो स्कीम है, ये स्कीम लाया गया है तमिलनाडु में, किसके लिए? एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट के लिए। तो क्वेश्चन आ सकता है ये स्कीम किससे रिलेटेड है, तो ध्यान रखें डीएमके गवर्नमेंट ने सेपरेट बजट लाया है एग्रीकल्चर में। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आते हैं, और वीडियो अच्छा लगे तो फ्रेंड्स प्लीज़ लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपके लिए वो फ्री है एक सब्सक्राइब करना, लेकिन हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। आप, आप लाइक भी करते हैं वीडियो को, क्योंकि कमेंट भी करें, ठीक है, क्योंकि ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा मायने रखता है। NIFT will launch a new DRC centre in Bihar at National Institute of Fashion Technology ने एक नया डीआरसी सेंटर बिहार में लाया है। कहाँ? तो देखिए बिहार के भागलपुर में आया है नया निफ्ट सेंटर। ये न्यूज़ में इतना इम्पोर्टेंट क्यों है, थोड़ा जान लेते हैं। देखिए आर्ट एंड कल्चर एक इंपॉर्टेंट पार्ट है जो कि आजकल सभी एग्ज़ाम में बहुत क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। और अगर आप किसी पार्टिकुलर स्टेट का PCS एग्ज़ाम दे रहे हो तो उसमें तो जनरली आते ही हैं। तो यहाँ पे मैं बताना चाहूँगी हैंडीक्राफ्ट इन भागलपुर, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। तो भागलपुर जाना जाता है एक्चुअली में बहुत सारी चीज़ों के लिए, जैसे कि वहाँ पे बैम्बो के बास्केट्स बनाए जाते हैं, फिर पेंटेड पॉट्स बनाए जाते हैं, छोटे-छोटे पॉट। उसके अलावा वहाँ पे पर्दा यानी कॉटन के लिए जाना जाता है, कॉटन कर्टन, और साथ में वहाँ पे सिल्क के लिए जाना जाता है। वहाँ पे तसर सिल्क मिलती है जो कि एक पार्टिकुलर सिल्क यार्न है, और उसके सिल्क के साड़ियाँ वगैरह वहाँ पे काफ़ी प्रसिद्ध हैं। तो भागलपुर हैंडीक्राफ्ट को प्रमोट करने के लिए निफ्ट ने वहाँ पे डीआरसी सेंटर स्टार्ट किया गया है। देखिए अगर हम भागलपुर की बात करें तो वहाँ पे एक फ़ेमस पेंटिंग है जिसका नाम है मंजूसा पेंटिंग, जिसमें ज्योमेट्रिकली स्क्वायर शेप की पेंटिंग है ये, और ये पेंटिंग काफ़ी ज़्यादा फेमस है। जिस तरह से मधुबनी रीजन बिहार की मधुबनी पेंटिंग के लिए जानी जाती है, वैसे ही मंजूसा पेंटिंग जो है भागलपुर में जानी जाती है, तो ध्यान रखें। अगर निफ्ट की बात की जाए तो निफ्ट ने सिर्फ भागलपुर में नहीं, उसके अलावा भी बहुत सारे सेंटर खोले हैं, और ये सेंटर इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये आर्ट एंड क्राफ्ट के लिए इंपॉर्टेंट है। अगर हम उत्तर प्रदेश की बात करें तो वहाँ पे वाराणसी और मेरठ में खोला गया है। अगर हम वेस्ट बंगाल की बात करें तो कोलकाता में, बेंगलुरु में, चेन्नई में, हैदराबाद में, कन्नूर में, इंदौर में, नागपुर में, पानीपत में, दिल्ली में, मुंबई में, अहमदाबाद में, भुवनेश्वर में, गुवाहाटी में, जयपुर में खोली जा रही है। तो ये सारे रीजन हैंडीक्राफ्ट के लिए इम्पॉर्टेंट हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन पे आएंगे। वॉल्केनिक इरप्ट रिसेंटली इन, काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है। वॉल्केनो यानी कि ज्वालामुखी का इरप्ट होना, फटना हुआ है कहाँ? तो देखिए वॉल्केनो इरप्शन हुई है इंडोनेशिया में। इंडोनेशिया में तो खैर होती ही रहती है, लेकिन ये वॉल्केनो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस वॉल्केनो को काफ़ी दिनों बाद ये इरप्ट हुआ है, माउंट मेरापी। तो ध्यान रखिए माउंट मेरापी कहाँ है, तो ये इंडोनेशिया में है और यहाँ पे हुआ है वॉल्केनिक इरप्शन। क्वेश्चन नंबर एट पे आते हैं। Ayesha Malik become the first women chief justice of Supreme Court of. Ayesha Malik जो है वो पहली वीमेन चीफ जस्टिस है, तो इम्पॉर्टेंट हो जाता है। वो कहाँ की सुप्रीम कोर्ट की बनी है चीफ जस्टिस? तो वो बनी है पाकिस्तान की। जी हाँ, पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट की चीफ जस्टिस बनी है आयशा मलिक, जो कि हाई कोर्ट की सीनियर जज हैं और उनको बनाया गया है चीफ जस्टिस।
of Supreme Court of Pakistan. Question of the day देखते हैं आज का सवाल, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना होता है। रामनाथ कोविंद जो कि प्रेसिडेंट है इंडिया के, उन्होंने अशोक चक्र दिया है बाबू राम को। आपको बताना है बाबू राम किस पुलिस फोर्स से बिलोंग करते हैं, हिमाचल प्रदेश, लद्दाख, जम्मू एंड कश्मीर, पंजाब। इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। और फ्रेंड वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। Thank you to watch the video till last.